दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Online Pathshala में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किस मुगल शासक के समय मुगल साम्राज्य का विस्तार सबसे अधिक था? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है औरंगजेब। औरंगजेब जो कि मुगल साम्राज्य का एक शासक था, उसके समय में मुगल साम्राज्य का जो विस्तार था सर्वाधिक था। अगर विस्तार की बात करें तो अगर उत्तर में बात करें तो उत्तर में लाहौर जो क्षेत्र है वहाँ से लेकर पूर्व में बंगाल का क्षेत्र, पश्चिम में गुजरात कराची क्षेत्र और दक्षिण में अगर बात करें तो तमिलनाडु का क्षेत्र जो कि विजयनगर साम्राज्य का क्षेत्र था, वहाँ तक औरंगजेब का विस्तार था और एक सर्वाधिक विस्तार था किसी भी मुगल शासक द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध का वास्तविक नाम था जो वो था सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध उन्हें बाद में जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी तब उनका नाम महात्मा बुद्ध हुआ, उससे पूर्व उनका नाम सिद्धार्थ था। वो एक राजा के पुत्र थे। उनका जन्म हुआ था पाँच ईसा पूर्व। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य में स्थित है राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान। कमेंट में लिख के बताइए कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, टाइफाइड नामक रोग किसके संक्रमण से होता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है जीवाणु। जीवाणु के संक्रमण से होता है टाइफाइड रोग। अगर बात करें जीवाणु की तो जीवाणु का नाम है साल्मोनेला टाइफी, जिसके कारण मनुष्य में टाइफाइड रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद की संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संसद की संयुक्त बैठक को संशोधित किया जाता है। ये संयुक्त बैठक तब की जाती है जब कोई बिल या तो लोकसभा में पारित हो रहा हो और राज्यसभा में नहीं पारित हो पा रहा हो, तो इन दोनों की संयुक्त बैठक की जाती है राष्ट्रपति द्वारा और संबोधन दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, दूध को दही में बदलने वाला एंजाइम है। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है रेनिन। रेनिन एक एंजाइम होता है जो दूध को दही में बदल देता है और जो एंजाइम होती हैं ये उच्च प्रोटीन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है 26 नवंबर। 26 नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। कमेंट में लिख के बताइए कि इस दिस, इस दिन को 26 नवंबर को एक और दिवस भी मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान में मौलिक कर्तव्यों को कब जोड़ा गया? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है 1976।
1976 को बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया और ये मौलिक कर्तव्यों की संख्या है 11। कमेंट में लिख के बताइए कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं। क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है दिल्ली। दिल्ली में स्थित है हुमायूं का मकबरा। हुमायूं अकबर के पिता थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है 22 भाषाएं। 22 भाषाओं को भारतीय संविधान में संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस जीव के संरक्षण के लिए संरक्षित है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है गैंडा। गैंडा जो जीव है उसके संरक्षण के लिए काजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है वहाँ पर उसका संरक्षण किया जाता है। उसके संरक्षण का मूल कारण ये भी है कि उनकी जो गैंडों की संख्या है वो भी विशेषकर जो कि एक सींग वाले गैंडे हैं जो कि असम में केवल पाए जाते हैं, इसलिए उनका संरक्षण आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, योग सूत्र की रचना किसके द्वारा की गई? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है पतंजलि। महर्षि पतंजलि ने योग सूत्र की रचना की है। अगला क्वेश्चन है, मंगल पांडे को कब फांसी दी गई थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। मंगल पांडे को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का अग्रदूत कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में मानसून सबसे पहले पहुंचता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है केरल। केरल भारत का प्रमुख समुद्री दक्षिण राज्य है, यह दक्षिण में स्थित है, तो यहाँ पर पहुंचता है सबसे पहले मानसून और इसकी अवधि है मानसून पहुंचने की एक से पाँच जून प्रतिवर्ष। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य के नाम में परिवर्तन का अधिकार किसे प्राप्त है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है संसद। भारतीय जो संसद है उसे किसी भी राज्य के नाम में परिवर्तन का अधिकार है और जो संसद है उसके तीन प्रमुख अंग हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। अगला क्वेश्चन है, अंतर समुद्री भूकंप किसके लिए उत्तरदायी है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है सुनामी। यानी जब अंतर समुद्री भूकंप आते हैं समुद्र में तो उससे क्या उत्पन्न होता है? तो उससे सुनामी उत्पन्न होती है। सुनामी जो कि जब समुद्र की लहरें काफ़ी ऊंचाई तक तीव्र वेग के साथ बढ़ते रहती हैं और जो समुद्री तट है उससे टकराकर वहाँ पर भारी नुकसान करती हैं। अगर हम भारत में बात करें तो अंतर समुद्री भूकंप उत्पन्न होते हैं बंगाल की खाड़ी में, जो कि प्रमुख सुनामी क्षेत्र है जहाँ पर तूफान उत्पन्न होते हैं भारत में, और उसके जो निकटवर्ती क्षेत्र हैं समुद्र तटीय राज्य जिनमें पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु शामिल है मुख्यतः, तो वहाँ पर सर्वाधिक जो सुनामी प्रभावित राज्य है वो है उड़ीसा।
अगला क्वेश्चन है, गुड फ्राइडे का संबंध किससे है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है ईसा मसीह। ईसा मसीह की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है गुड फ्राइडे। कमेंट में लिख के बताइए किस तिथि को गुड फ्राइडे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला विश्व सुंदरी कौन थी? यानी भारत की पहली महिला मिस वर्ल्ड कौन थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है रीता फारिया। रीता फारिया देश की पहली महिला, जो पहली मिस वर्ल्ड थी वो थी रीता फारिया। इसके अलावा प्रियंका चोपड़ा और ऐश्वर्या राय भी मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है सांची का स्तूप और ये स्तूप का, इस स्तूप का निर्माण किया था अशोक ने और इसमें महात्मा बुद्ध के जो अवशेष हैं उन्हें रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे द्वीपों का देश कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो देश, देश है बहुत सारे द्वीपों से मिलकर बना है और इसे कहा जाता है देशों, द्वीपों का देश। और अगर यहाँ के द्वीपों की हम बात करें तो यहाँ पर लगभग तेरह हज़ार द्वीप हैं और ये जो देश स्थित है ये स्थित है पूर्वी प्रशांत महासागर में, यानी बंगाल की खाड़ी के पूर्वी क्षेत्र में स्थित है इंडोनेशिया देश। ये भारत को प्रमुख पाम ऑयल जो आयात करता है भारत इसी देश से। तो दोस्तों आज हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किया है। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And finally thanks for watching.